तो हे गाइस तुम से भी का स्वागत है दुबार से चैनल पे एंड गाइस है तुम लोगों ने पोकेमोन के बहुत सारी गेम्स खेले होंगे एंड सभी गेम्स के अंदर तुम लोगों को अच्छी खासी स्टोरी एंड ओपन वर्ल्ड मैप तो मिली जाता है लेकिन इस वीडियो में आज मैं तुम लोगों देने वाला हूँ पोकेमोन टॉप टैन इमिलेटर गेम्स अब देखो मैं एक्जामपल से बताता हूँ चाहे वो पोकेमोन ओमेगा रूबी हो चाहे पोकेमोन अल्टर सन एंड मून हो चाहे वो पोकेमोन फायर रोड हो सबी गेम्स तुम लोग इमिलेटर के अंदर प्ले कर पाओगे अब देखे हैं सबी गेम्स के अंदर अच्छे खासे पोकेमोन मिल जाएंगे अच्छे खासे फाइटिंग एंग कॉम्बोस मिलने वाले हैं तो यार और भी डेटर्स जानने के लिए गेम्स को देखो एंड इंजॉय करोल हम लोग वीडियो को सुरू करते हैं लेट्स रेडी फॉर दे वीडियो तो कैसे टॉप टैन पर हैं पोकेमोन एक्स एंड वाई तो यार सभी जी का ये most favorite पोकेमोन गेम है क्योंकि इस गेम के अंदर सबसे पहले mega evolution पोकेमोन दिखाए गए थे अब दिखे यार गेम को श्टार्ट करते ही तुम लोगों को gen 6 के starters मिल जाते हैं एक बात का यार रखना गेम के अंदर mega evolution में तुम लोगों को मिलने वाले हैं और बहुत लोगों ने इस गेम को प्ले नहीं किया है Android डिवाइस में तो यार मैं बता दू गेम तुम्हारा 4GB RAM या 6GB RAM के अंदर अच्छे से वर्ट कर जाएगा अब देखो ज़्यादा कुछ नहीं करना है तुम लोगों को सीट्रा एमिलेटर को डाउड करना है और गेम की फाइल तुम लोगों मिल जाएगी 870MB एंड गेम तुम्हारा amazing होन वाला है तो गेम को डाउड करो गैसर टॉप 9 पर है Pokemon Firehead तो गैसर इस गेम के बारे में कौन कौन नहीं जानता होगा हर कोई जानता है इस गेम के बारे में और यह सबसे पहला गेम है Pokemon का बात करते हैं गेम के बारे में तो यार इस जनरेशन के अंदर तुम्हारे starters favorite वाले मिल जाते हैं एंड गेम के अंदर तुम लोगों को जैन वन, की side, यह रीजनिए। तूमिन मेरें के और दो जादे हैं आपके। भजे हैं अब देश्य हैं, इस आमेरे लोगों का एस रोग डीडियो से क्लेए। एंड गेम की फाइल तुम लोगों मिल जाएगी 5MB एंड गेम तुम्हारा वर्क करने वाला है जीवीर मिलेटर तु कैसा इंजॉय करो गैसे टॉप एट पर है पोकेमोन हैट गोल तु कैसा इस गेम के अंदर मेन केरेक्टर एथन की स्टोरी दिखाए गई है गैसे गेम की स्टर् Walmart Gen 2 यानी की जोटो रिजन के मिलने वाले है एंड तुम लोगों को जोटो रिजन की स्टोरी मिल जाएगी गेम के अंदर बात करें गेम के बारे में तो गेम तुम लोगों को पूरा आउपन वर्ल मिलने वाला है बस गेम तुम्हारा 2D Graphics का गेम है गेम के अंदर इस पैसल बात यह इस गेम के अंदर Gen 4 तक सभी Pokemon मिल जाते हैं सभी Legendary Pokemon को तुम लोग कैच कर पाओगे बहले यह generation 2 का गेम है गयसे फाइनल पर जाने कि तुम लोगों को रेट से फाइट करना पड़ेगा जो की में करक्टर है एंड उसे डिफीट करना पड़ेगा जैसे गेम तुम्हारा फिक्टी सेवन एंबी एंड गैसा गेम तुम्हारा एंडियास वर्जन का गेम है तो या तुम लोगों को कोई भी एंडे सिमिलेटर को राउट करना है एंड गेम को इंजए करो गैसे टोप 7 पर है पोखेमोन गॉल आप डार्कनेस तो यह गेम बेस्ट है शैडव पोकेमोन क उपर या इस गेम के अंदर तुम लोगों को पता लगाना है कि शैडव पोकेमोन की मिश्टरी क्या होने वाली है एंड, स्टोडी पी वह बस्यखेम की दे करोकेंः को टोडशी बहुत यहां यह वाली मिल्जब ने वाली हैं जूर्ट यह झुर नाले यह शैडव लेंद् तो गाइस गेम की फाइल तो लोगों मिल जाएगी 1.5 GB एंड गेम तुमारा वर्ट करने वाला है डॉल्फिर मिलेटर में तो यह गेम को इंजॉय करो गैसे टॉप 6 पर है Pokemon Platinum तो गैसे यह गेम तुम लोगों को Generation 4 का गेम मिलने वाला है गेम के अंदर में करेक्टर Lucas की स्टोरी मिल जाती है एंड गेम के अंदर तुम लोगों को अच्छे खासे Pokemon मिलते हैं जिनके साथ तुम लोग अच्छे खासे फाइट कर सकते हो अब दो किया Pokemon Platinum में कैसा गेम है जहां पर ओल्ड पोकेमों के फाइनल एविलिशन दिखाए गे थे और न्यू पोकेमों भी दिखाए गे थे इस गेम के अंदर और इस रिजन के अंदर तुम लोगों को बहुत सारी लेजिनरी पोकेमों मिल जाएंगे जिनको तुम लोगों को कैच करना पड़ेगा फर एक्जमपल आर्कियास डियाल गा एंड पाल किया जैसे गेम की फाइल तुम लोगों मिलेगी 50 MB एंड गेम तुम्हारा वर्क करने वाला है NDA सिमिलेटर में तो यह तुम लोगों कोई भी बीडियो को यहां तक देखा है तो इसी बात पर वीडियो को लाइक करो लाइक के महलू रखने वाले हैं 400 लाइस तो यह तुम लोग लोगों को किसी और आयलेंड की स्टोरी मिलेगी चैसे सबसे अच्छी बात गेम की यह है कि गेम की स्टोरी लाइन तो अच्छी चbourg मिलने वाली है तो लोग को और ऐस के साथ सभी पोकेमोन मासटर्स मिल जाते हैं इस गेम के अंदर जैंवी से लेकर जैन 5 तक अगर तुम के अंदर पोकेमोन स्कालेट एंड वालेट के पोकेमोन एड़ कर दिये गए हैं एंड तुम लोग गिंगी मिश्ट्री में यह पता लगाना है कि मेन क्रेक्टर की ड्रीम में आर्कियस क्यों आया बात सब्सक्राइब गैसे गेंगी फाल मिल जाएगी तुम लोगों को सिक्स एमबी एंड गेम तुम्हारा वर्क करने वारा है जी विम लेटर में एंड या गेम तुम्हारा छोटे स्मावल में प्ले हो जाएगा तो गेम को उंजाए करो गैसे टोफ फोल पर है पोकेमोन डिटेक्टिव पिकाचू तो यार यह गेम तुम लोगों को बेस्ट गेम मिल जाएगा इस गेम के अंदर मिश्टरी का पता लगाना है कि पिकाचू तुम्हारी लेंग्विज कैसे बोल पा रहा है अगर तुम लोगों ने लाइब एक्श इसको सॉल्ब नहीं कर पाओगे तो तुम लोगों को गेम को खेल करी पता चलेगा गेम कितना अमीजिंग है कैसे गेम की फाइल तुम मिल जाएगी 1.13 जीवी एंड गेम तुमारा वर्क करने वाला है सिट्रा एमिलेटर में तो यार गेम को एंजाय करो गैसे टॉप 3 पर ह तो गैसे अगर तुम लोगों ने यूनुवा रिजन एनिमे देखा है तो यार यह गेम उसी पर बेस्ट होने वाला है एंड याइस गेम के अंदर में करक्टर नेट की स्टोई दिखाए गई है एंड कैसे गेम तुम लोगों को अच्छा खासा मिल जाएगा क्योंकि गेम क अगर तुम लोगों को अपनोगा एक्सपेरियस मिलने वाला है अगर गैस तुम लोगों ने पोकेमोन वाइट वर्जन खेला है तो वहाँ पर तुम लोगों को बहुत साई चीज़े एक ड़म डिफरेंट मिलेंगी क्योंकि यह गेम उसी का नेक्स्ट बर्जन का गेम है अ अच्छा हमको सिकारिया है गैसे गीम की फाइल तुम लोगों लोगों को अच्छी खासी ग्राफिक्स मिल वाली है क्योंकि यह गेम तुम लोगों को 3ds का मिलने वाला है तो यह गेम के अंदर तुम लोगों लेजिनरी पोकेमों के ऊपर राइड कर पाओगे मेरा मतलब है पर किसी भी लोकेशन पर तुम लोग कहीं पर भी जा सकते हो गैसे गेम के अंदर तुम लोगों को में बिलन्स को रोकना पड़ेगा टीम एकवा एंड टीम मैगमा सभी को रोकना पड़ेगा एंड गेम के अंदर तुम लोगों को मेगा विलेशन तो मिलने वाला है गेम त गैसे टोप वन पर है पुकेमोन अल्डरा सं एंड मून तो गैसे इस गेम के अंदे तुम लोगों को मेन केरेक्टर इलियो की स्टोरी मिल जाती है गेम के अदर Gen 7 की Starters मिल जाते हैं जिनको तुम लोगो सलेट करके अपने एनिमेस को difeat करना पड़ेगा और गैसा गेम के अदर तुम लोगों को Ultra Beast को difeat करना पड़ेगा जो की अलग-अलग dimensions से आ रहे होते हैं गेम के अदर Main Thread तो Necrosma रहता है क्योंकि निक्रोजमा की वज़े से बहुत साइज चीज़े डिफिकल्ट हो जाती है गेम के अंदर अगर अगर तुम लोगों ने Z-move की बारे में नहीं सुना है तो इस गेम के अंदर Z-move मिल जाता है किसी भी पोकेमोन के अटेक की पाउर को दस गुना जादा बढ़ा देता है Z-move और याज गेम के अंदर मेग अवलुएशन की तरना Z-move मिलता है और मेग अवलुएशन तो गेम के अंदर मिलने ही वाला है तो इस गेम की फाइल मिल जाएगी 1.47GB गेम तुम्हारा 3DS का है तो समझ जाओ कौनसे इमिलेटर में गेम वर्क करेगा एंड गेम तुम्हारा 4GB RAM या 6GB RAM के अंदर अरांसे वर्क कर जाएगा गसर यह थे पोकेमोन इमिलेटर गेम्स एंड गैसा सभी गेम्स की लिंक मिल जाएगी कमेंट सेक्शन पर और रही कंचैर थे तुम लगें को लायक करा हिए तो लाइक लंट पता ही है को चैनल को सब्सक्कार नहीं किया टो चैनल को सब्सक्राइब कर नह नमत बुलना कि पोग्योमोन की वह वीडिचा यह बिचो तुम लोगों के पास सबसे पहले पहुचे एंड गैसे अगर कोई भी गेम अच्छा ना लगे तो कमेंट करके बता देना कि कौन सा गेम तुम लोगों को अच्छा लगा है एड यार मैंने जो कोशन पुछ रहा है उसका एंसो जल्दी देना हलो मिलते हैं न्यूव वीडियो पे तब तक के लिए बाइबाई भाई मजा आया